हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का SACHI KI RASOI में। आज मैं लेकर आई हूँ गेहूँ के आटे से बनने वाले पास्ता की रेसिपी। तो यहाँ पर देख सकते हैं टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आया है और खाने में बहुत ही चटपटा और स्वादिष्ट बनता है। इस तरीके से बनाएँगे ये पास्ता तो। तो चलिए हम देख लेते हैं कैसे बनाते हैं। तो पास्ता बनाने के लिए हमने ले लिया है यहाँ पर आटा। तो हमने गूँथा हुआ आटा ले लिया है। आप चाहें तो इसको ताज़े आटे भी गूँथ कर ले सकते हैं, हमारे पास पहले से था तो इसलिए हमने नहीं गूँथा। तो यहाँ पर थिकनेस देख सकते हैं आप, इतना ही रखना है आटे को। और इसकी हमें छोटी-छोटी लोइयाँ निकाल लेनी है पहले। तो इसको हम इसी तरह रोल कर लेते हैं। उसके बाद हम छोटी-छोटी लोई निकाल लेते हैं। जैसे हम रोटी बनाते हैं उतना ही हमें लेना है। तो यहाँ पर इसी तरीके से हमने इसको बना लेंगे पहले छोटी-छोटी लोइयाँ निकाल कर। तो फ्रेंड्स, ये गेहूँ के आटे से बना है तो ये टेस्टी के साथ-साथ हेल्दी भी है। इसमें सिर्फ हमने गेहूँ के आटे से बनाया है इसको। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसी तरह से हमने इसको बना लिया है और हल्का सा इसमें फिर से हमने गेहूँ का आटा लगा लिया है सूखा। उसके बाद हम रोटी जैसे इसको बेल लेते हैं। तो रोटी से भी हमें पतला ही रखना है इसको। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने इसको बेल लिया है और यहाँ पर देख सकते हैं आप इसको थिकनेस इसकी पतला हमने बेला है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं, बहुत ज़्यादा इसको पतला नहीं। तो इसी तरीके से हमने बेल कर और हमें इसको ऐसे रोल कर देना है। इस तरीके से रोल करना है फ्रेंड्स, ताकि इसमें बीच में होल रहे, बिल्कुल इसको चिपकाना नहीं है। तो इसी तरीके से हम इसको रोल कर लेंगे और लास्ट में हम हल्का हल्का इसमें पानी लगा देंगे ताकि ये चिपक जाए, बढ़िया खुले ना। तो इसी तरीके से हमने बढ़िया से पानी लगा लिया है और इसको हम इसी तरह बढ़िया चिपकाते हुए पूरा बराबर रोल कर लेंगे और हाथों से हल्का सा इसे प्रेस करते हुए इसी तरह से इसको बना लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये बिल्कुल ऐसे चिपका नहीं है, दोनों साइड से होल दिख रहा है इसमें। तो इतना ही करना है हमें। तो इसी तरीके से हमें सारे ये रोल्स बना लेने हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर इसको बना लिया है, सारे एक जैसे ही बनाना है और हमने इसको रख दिया है साइड में। फिर से रख देते हैं कढ़ाई गैस पर। यहाँ पर देख सकते हैं पानी उबलने लग गया है। इसमें हमने पानी डाला है फ्रेंड्स, अभी कुछ नहीं डाला है। और अब हम डाल देते हैं इसमें नमक। तो इसमें लगभग आधा चम्मच हमने नमक डाल दिया है, क्योंकि आटे में हमने नमक नहीं डाला है। और हमने एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। तो आप चाहें तो इसमें आटे में भी हल्का सा नमक डाल सकते हैं। अगर नमक नहीं डाला है तो आप पानी में डाल सकते हैं, उसमें हल्का सा टेस्ट आ जाएगा नमक का भी।
तो इसी तरीके से हमने डाल दिया है। तो बढ़िया से मिक्स करते हुए इसको हमने सारे रोल्स डाल दिए हैं इसमें। और यहाँ पर हमें फ्लेम को मीडियम ही रखना है फ्रेंड्स, और इसको लगभग हमें पाँच से सात मिनट तक बॉईल करना है। ये बहुत जल्दी पक जाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं लगभग छः से सात मिनट हो गए हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया परफेक्ट बिल्कुल पक चुका है। अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और इसको हम निकाल लेते हैं ठंडा होने के लिए। तो इसको ऐसे निकालना है ताकि जो इसके बीच में पानी है वो भी आसानी से निकल जाए। तो एक एक करते हुए इसको उठाकर बढ़िया से हमें इसका पानी जो है निकाल लेना है। और ठंडा होने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं आप इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। तो आप चाहें तो वैसे काट सकते हैं या तो नाइफ़ के ऊपर हल्का सा तेल लगा लेंगे तो बहुत ही आसानी से ये कट जाएगा, बिल्कुल चिपकेगा नहीं। कई बार ऐसा होता है कि वो चिपकता है उसमें, तो आप थोड़ा सा तेल लगा लेंगे तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा और बहुत ही आसानी से ये कट जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने इसी तरीके से इसको काट लिया है। तो हमने ऐसे शेप दिया है जैसे पास्ता होता है सेम उसी का। और फिर से हमने रख दिया है गैस पर फ्राई पैन और हमने दो चम्मच डाला है इसमें सरसों का तेल। तो तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए, यहाँ पर हमने लगाया है लहसुन का तड़का। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं हमने लगभग पाँच से सात जवे लहसुन के ले लिए थे और उसको हमने बढ़िया कूट लिया है। आप चाहें तो ग्रेट कर सकते हैं। पहले हमने इसको डाल दिया है, हल्का सा ये ब्राउन हो जाए उसके बाद हम डाल देंगे इसमें प्याज। तो यहाँ पर हमने लगभग तीन से चार मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइस में काट लिया है और हम डाल देते हैं इसमें। तो इसको बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, हल्का हल्का ये सॉफ्ट हो जाए, बस इतना ही रखना है हमें प्याज को। और हम डाल देते हैं लगभग चार से पाँच हरी मिर्च को बारीक काट कर। और अगर तीखा कम पसंद है तो थोड़ा कम कर दें हरी मिर्च, और चटपटा खाना है तो आप डाल सकते हैं, तो तीखा अपने अकॉर्डिंग ही रखें। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स प्याज थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई है। अब हम डाल देते हैं लगभग दो से तीन मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए हैं मैंने, तो इसको हमने बारीक काट लिया है और अब हम डाल देते हैं। तो इसको भी थोड़ा मिक्स कर लेते हैं और अब हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक इसमें। तो नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालना है, तो हमने लगभग आधा चम्मच नमक डाल दिया है। तो पहले नमक डाल देंगे तो ये जो टमाटर है थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा, बढ़िया से ये बिल्कुल पक जाएगा। और हमने डाल दिया है लगभग आधा चम्मच हल्दी पाउडर, तो चम्मच हमारी बहुत छोटी है हल्दी की। और हमने आधा चम्मच ही डाल दिया है लाल मिर्च पाउडर। और अब इसको हम थोड़ा मिक्स कर लेते हैं और हम इसे ढककर लगभग दो मिनट तक पकाएँगे ताकि जो टमाटर है बढ़िया से सॉफ्ट हो जाए और मसाले भी पक जाएं। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स ये बहुत ही बढ़िया बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं टमाटर।
और अब हम डाल देते हैं ये हरी मटर। तो फ्रेंड्स, ये कच्ची हरी मटर नहीं है, ये बॉईल की गई हरी मटर है। अगर कच्ची हो तो उसे पहले आप उबाल लें, बॉईल कर लें, उसके बाद ही डालें। तो ये बहुत ही जल्दी वैसे भी पकी हुई है तो इसको लास्ट में ही डालेंगे जब भी चलेगा। और हमने डाल दिया है यहाँ पर लगभग दो चम्मच मैगी मसाला। तो आप पास्ता या मैगी या मैक्रोनी कुछ भी बनाते हैं तो आप मैगी मसाला ज़रूर डालते हैं। तो हमने यहाँ पर लगभग दो चम्मच डाला है मैगी मसाला और हम डाल देते हैं इसमें ये पास्ता। तो फ्रेंड्स, हम इसको पास्ता ही बोलेंगे क्योंकि हमने पास्ते की शेप में काटा भी है। आप इसको पास्ता बोलें या नाश्ता बोलें, जो भी आप नाम दें इसको। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने डालकर इसको लगभग तीन से चार मिनट तक इसको ढकना नहीं है, खोलकर इसे हम चलाते हुए बढ़िया से पका लेंगे ताकि जो मसाले हैं और नमक बढ़िया से बिल्कुल मिक्स हो जाएँ। और ये बनकर बिल्कुल रेडी है। तो आप भी बनाइए इस पास्ते की रेसिपी को फ्रेंड्स, बड़े हों या बच्चे हों सबको बहुत ही पसंद आएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।